क्या हुआ जब विध्वा मा के पुत्र को नदी में डूबने से बचाने के लिए वानर रूप लेकर आए बजरंग बली तराखंड के गाउं में एक वसुधा नाम की महिला रहती थी वसुधा के पती का देहांत कई साल पहले हो गया था वसुधा अपने बेटे के साथ रहती थी और वसुधा काफी गरीब भी थी वो बाउं में छोटे मोटे कारे करके अपना घर चलाया करती थी वसुधा का इस पूर्ण संसार में उसके पुत्र के अलावा कोई दूसरा नहीं था एक दिन वसुधा गाउं से बाहर अपने बेटे के साथ तलाप से पानी भरने गई वसुधा पानी भर रही थी और उसका पुत्र पास ही में खेल रहा था तब ही खेल खेल में उसके बेटे का पैर फिसल गया और वो नदी में गिर गया और वो डूबने लगा वसुधा ने रसी फेक कर उसे बचाने का प्रयास किया परंतु वो असमर्थ रही और उसके बाद जो हुआ परंतु आगे बढ़ने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दे और साथ ही नीचे दिये गए घंटी के बटन को दबाना ना भूले वसुधा रोने लगी चिला चिला कर मदद की गुहार लगाने लगी परंतु जब कोई नहीं आया तब वो गाउं की ओर किसी को बुलाने के लिए दोड़ी जैसे ही वसुधा वहां से गई तब कुछ ऐसा हुआ जिसे देख वसुधा स उसका पुत्र पेड़ के नीचे बैठा है और उसके सिरहाने वो बंदर बैठा हुआ है वसुधा और गाउवालों के वहां पहुँचते ही सब ने देखा कि वो वानर वहां से जाने लगा और सभी ने देखा वानर जो वहां से जा रहा है तो उसके पीछे एक दिव्यरसी रोशनी हो रही है सब लोग वानर का ये रूप देखकर डर गए वसुधा ने अपने पुत्र से पूछा कि तुम बाहर कैसे आए तब उसके पुत्र ने सारी बात वसुधा को बताई वसुधा वे सारे लोग जिन्हें वो लेकर आई थी सब आश्चरे में थे वसुधा को ग्यात हुआ कि वो कोई साधारन वानर नहीं था वो स्वयम हनुमान जी थे इस प्रकार हनुमान जी ने खुद प्रकट होकर बालक की जान बचाए दर्शकों कैसी लगी आपको हमारी कहानी हमें कमेंट बॉक्स में बताना ना भूले ऐसे ही रोचक तत्यों एवं सत्य घट से जुड़ी कोई सत्य घटना है तो आप उसे डिस्क्रिप्शन में दिये नंबर पर हमारे साथ साजह कर सकते हैं